Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम लोग टेस्ट नंबर 14 कवर करेंगे भारत की राजव्यवस्था में, जिस टॉपिक का नाम है उच्च व अधीनस्थ न्यायालय। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। भारत में उच्च न्यायालय का सर्वप्रथम गठन कब हुआ था? तो ये हुआ था 1862 में, option number A is correct. Bharat में उच्च न्यायालय का सर्वप्रथम गठन अठारह सौ बासठ में तब हुआ जब कलकत्ता, बम्बई और मद्रास उच्च न्यायालयों की स्थापना हुई थी। अठारह सौ छियासठ में चौथा उच्च न्यायालय की स्थापना इलाहाबाद में हुई थी। कहाँ पर हुई थी? इलाहाबाद में 1866 में। नेक्स्ट है, किस वर्ष के बाद से प्रांत का उच्च न्यायालय संबंधित राज्य का उच्च न्यायालय बन गया? ठीक है, तो करेक्ट आंसर है 1950 में, ऑप्शन नंबर सी जो है करेक्ट हो जाएगा। 1950 के बाद प्रांत का उच्च न्यायालय संबंधित राज्य का उच्च न्यायालय बन गया। नेक्स्ट है, संविधान के किस भाग में उच्च न्यायालयों के गठन, स्वतंत्रता, क्षेत्र, शक्तियों आदि के बारे में प्रावधान है? तो ये प्रावधान है भाग छः में, करेक्ट आंसर है बी। संविधान के भाग छः में अनुच्छेद 214 से 231 तक उच्च न्यायालयों के गठन, स्वतंत्रता, क्षेत्र, शक्तियों आदि के बारे में प्रावधान है। नेक्स्ट है कि संविधान संशोधन में दो या दो से अधिक राज्यों के लिए एक साझा उच्च न्यायालय की स्थापना का प्रावधान किया गया है। <clears throat> सातवें संविधान संशोधन के द्वारा आंसर है सी। भारत के संविधान में प्रत्येक राज्य के लिए एक उच्च न्यायालय की व्यवस्था की गई है, लेकिन सातवें संविधान संशोधन अधिनियम 1956 में संसद को अधिकार दिया गया कि वह दो या दो से अधिक राज्यों एवं संघ राज्य क्षेत्र के लिए एक साझा उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है। नेक्स्ट को किसको अधिकार दिया गया है? संसद को। नेक्स्ट है, कौन एक उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र में परिवर्तन कर सकता है? तो ये राइट मिला हुआ है संसद को, आंसर है बी। संसद एक उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र में परिवर्तन कर सकती है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या को किसके विवेक पर छोड़ दिया गया है? इसको छोड़ा गया है राष्ट्रपति के विवेक पर, आंसर है सी। उच्च न्यायालय में एक मुख्य न्यायाधीश होता है तथा अन्य न्यायाधीश होते हैं। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की संख्या को निर्धारित नहीं किया गया है, बल्कि इसे राष्ट्रपति के विवेक पर छोड़ दिया गया है। राष्ट्रपति कार्य की आवश्यकता के अनुसार समय-समय पर इनकी संख्या निर्धारित करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्तमान में देश में कितने उच्च न्यायालय हैं? कितने हैं? 25, आंसर है ए। वर्तमान में देश में 25 उच्च न्यायालय हैं। 25वें उच्च न्यायालय के रूप में आंध्र प्रदेश के लिए अमरावती में उच्च न्यायालय की स्थापना की गई है। तो सबसे लास्ट वाला कौन सा है याद रखिएगा। कितने केंद्र शासित प्रदेशों का अपना उच्च न्यायालय है? तो दो हैं ऐसे, आंसर बी हो जाएगा। कौन से कौन से हैं? जम्मू एंड कश्मीर और दिल्ली, जिनके अपने खुद के High Court हैं। उच्च।
नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय में न्यायाधीश बनने हेतु एक व्यक्ति कम से कम कितने वर्षों तक किसी उच्च न्यायालय का अधिवक्ता रह चुका हो? तो कम से कम दस वर्षों तक आंसर हो जाएगा डी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों की अर्हताएँ व्यक्ति भारत का नागरिक होना चाहिए। व्यक्ति भारतीय राज्य क्षेत्र में कम से कम दस वर्षों तक न्यायिक पद धारण कर चुका हो या फिर कम से कम दस वर्षों तक किसी भी उच्च न्यायालय में अधिवक्ता रह चुका हो। नोट याद रखिए कि उच्च न्यायालय, सॉरी, उच्चतम न्यायालय की तरह प्रख्यात न्यायविदों को उच्च न्यायालय का न्यायाधीश नियुक्त करने का कोई प्रावधान नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो प्रेसिडेंट के द्वारा आंसर है सी। ठीक है, एक सेकेंड। उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश व राज्यपाल के परामर्श के बाद की जाती है। <clears throat> अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा संबंधित उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की सलाह पर की जाती है। नई व्यवस्था में राष्ट्रपति कॉलेजियम की सिफारिश में अन्य न्यायाधीशों की नियुक्ति करता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ किसके द्वारा दिलाई जाती है? उनको शपथ राज्यपाल के द्वारा दिलाई जाती है। आंसर है ए। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को शपथ राज्यपाल द्वारा दिलाई जाती है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल कितने वर्ष की आयु तक का होता है? तो उसका कार्यकाल बासठ वर्ष तक होता है। आंसर है बी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश का कार्यकाल बासठ वर्ष की आयु तक का होता है। उनकी आयु के संबंध में किसी प्रश्न का निर्णय राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश से परामर्श के बाद ही किया जाता है। इस संबंध में राष्ट्रपति का निर्णय अंतिम होता है। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की आयु के संबंध में किसी प्रश्न का निर्णय किसके द्वारा किया जाता है? ठीक है, तो अभी ऊपर पढ़ लिया है, आंसर है सी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की आयु के संबंध में किसी प्रश्न का निर्णय राष्ट्रपति द्वारा भारत के मुख्य न्यायाधीश के परामर्श के बाद किया जाता है, लेकिन इस संबंध में अंतिम निर्णय अगर पूछा जाए तो वो प्रेसिडेंट का माना जाएगा, ना कि सुप्रीम कोर्ट का। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय का न्यायाधीश अपना त्यागपत्र किसको सौंप सकता है? तो वह प्रेसिडेंट को, आंसर यहाँ पर सी हो जाएगा। उच्च न्यायालय का न्यायाधीश किसी भी समय अपना त्यागपत्र राष्ट्रपति को सौंप कर पदमुक्त हो सकता है। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते किसके द्वारा निर्धारित किए जाते हैं? तो ये संसद के द्वारा निर्धारित होते हैं। आंसर है बी। अनुच्छेद 221 के अनुसार उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन भत्ते संसद द्वारा निर्धारित किए जाते हैं। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन किस किस निधि से दिए जाते हैं? वो दिए जाते हैं राज्य की संचित निधि से। आंसर है ए। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के वेतन व भत्ते राज्य की संचित यानी समेकित निधि से दिए जाते हैं, लेकिन पेंशन उन्हें भारत की संचित निधि से दी जाती है। तो पेंशन से रिलेटेड अगर क्वेश्चन आए तो याद रखिएगा भारत की संचित निधि से, और वेतन भत्तों से बात आए तो राज्य की संचित निधि से। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों के स्थानांतरण का उल्लेख किस अनुच्छेद में है? तो वो है आर्टिकल 222 में। आंसर है सी।
आर्टिकल 222 के अनुसार उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों का स्थानांतरण कॉलेजियम के परामर्श के बाद राष्ट्रपति द्वारा किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को किसके द्वारा पद से हटाया जा सकता है या फिर हटाया जाता है? तो प्रेसिडेंट के द्वारा आंसर सी हो जाएगा यहाँ पे। उच्च न्यायालय व उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया समान है। इन दोनों को संसद के विशेष बहुमत से पारित प्रस्ताव के आधार पर राष्ट्रपति द्वारा हटाया जाता है। नेक्स्ट है, उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया कहाँ प्रारंभ की जा सकती है? तो यह है कहीं पर भी स्टार्ट हो सकती है, लोकसभा या फिर राज्यसभा दोनों में से कहीं पे भी। उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की प्रक्रिया संसद की किसी भी सदन में मीन्स टू से लोकसभा या राज्यसभा में प्रारंभ की जा सकती है। हटाने का प्रस्ताव यदि लोकसभा में लाया गया हो तो कम से कम सौ सदस्य तथा राज्यसभा में लाया गया हो तो कम से कम पचास सदस्यों के हस्ताक्षर इस प्रस्ताव पर होने चाहिए, तभी इसको सदन में पेश किया जा सकता है। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय में कार्यकारी न्यायाधीश की नियुक्ति अधिकतम कितने वर्ष के लिए हो सकती है? दो वर्ष के लिए। कामकाज ज़्यादा होने की स्थिति में अपर तथा कार्यकारी न्यायाधीश के रूप में योग्य व्यक्तियों को राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। ऐसी नियुक्तियाँ अधिकतम दो वर्षों के लिए की जाती हैं या फिर हो सकती हैं। नेक्स्ट है, किस अनुच्छेद के अनुसार उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश अपने भिन्न, अपने से भिन्न उच्च न्यायालय में अभिवाचन कर सकता है? प्रश्न क्या है, किस अनुच्छेद के अनुसार? आर्टिकल 224 के अकॉर्डिंग आंसर ए हो जाएगा। 224 का भी फर्स्ट, यानी कि जो फर्स्ट क्लॉज है या फिर क कह सकते हैं उसको, इसके अनुसार उच्च न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश अपने से भिन्न उच्च न्यायालय या उच्चतम न्यायालय में अभिवाचन कर सकता है। नोट, उच्चतम न्यायालय का सेवानिवृत्त न्यायाधीश भारत के किसी भी न्याय, भारत के किसी न्यायालय या प्राधिकारी के समक्ष अभिवाचन का कार्य नहीं कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस अनुच्छेद के तहत न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति के बाद वकालत पर रोक लगाई गई है? ऐसा किया गया है आर्टिकल 220 के तहत, आंसर है बी। अनुच्छेद 220 के तहत न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति के बाद वकालत पर रोक लगाई गई है। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र एवं शक्तियों को किसके द्वारा परिवर्तित किया जा सकता है? तो संसद और राज्य विधानमंडल दोनों के द्वारा किया जाता जा सकता है, आंसर सी हो जाएगा। उच्च न्यायालय के न्यायिक क्षेत्र एवं शक्तियों को संसद या राज्य विधानमंडल के द्वारा कम नहीं किया जा सकता, लेकिन अन्य मामलों में परिवर्तित किया जा सकता है, याद रखना, कम नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट है, किस किस उच्च न्यायालय ने सर्वप्रथम निर्णय दिया था कि एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैर कानूनी है? ये निर्णय दिया था इलाहाबाद High Court ने। आंसर है ए। इलाहाबाद उच्च न्यायालय ने रहमतुल्ला बनाम स्टेट ऑफ यूपी 1994 वाद के मामले में निर्णय दिया था कि एक ही बार में तीन बार तलाक कहने से तलाक होना गैरकानूनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, <clears throat> उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश किस अनुच्छेद के तहत अपने अधिकारियों की नियुक्ति कर सकता है? आर्टिकल 229 के तहत आंसर है डी। उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश अनुच्छेद दो सौ उनतीस के तहत अपने अधिकारियों एवं कर्मचारियों की नियुक्ति बिना किसी हस्त सॉरी बिना किसी हस्तक्षेप के कर सकता है। नेक्स्ट है, किसने सिफारिश की थी कि उच्च न्यायालय के एक तिहाई न्यायाधीश दूसरे राज्यों से होने चाहिए? ये सिफारिश की थी एच आर खन्ना ने, आंसर है ए। आठवें विधि आयोग के अध्यक्ष एच आर खन्ना ने सिफारिश की थी कि उच्च न्यायालय के एक तिहाई न्यायाधीश दूसरे राज्यों से होने चाहिए। नेक्स्ट है, भारत में निवारक निरोध के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए अधिकतम कितने माह तक बंदी बनाए रखा जा सकता है? ज़्यादा से ज़्यादा तीन माह तक आंसर है सी। ठीक है तो भारत में निवारक निरोध के अंतर्गत एक व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए अधिकतम तीन माह तक बंदी बनाए रखा जा सकता है। ये प्रावधान किसमें किया गया है? बाईस के चौथे क्लॉज में। ठीक है तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधीनस्थ न्यायालय का प्रावधान संविधान के किस भाग में किया गया है? ठीक है तो इसका प्रावधान किया गया है भाग छः में, ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो जाएगा। अधीनस्थ न्यायालय का प्रावधान संविधान के भाग छः में अनुच्छेद 233 से दो तक किया गया है। नेक्स्ट, अधीनस्थ न्यायालय पर नियंत्रण किसका होता है? तो इस पर नियंत्रण होता है उच्च न्यायालय का, option number A is correct. अधीनस्थ न्यायालय उच्च न्यायालय के अधीन होते हैं, इसलिए इन्हें अधीनस्थ न्यायालय भी कहा जाता है। इन न्यायालय पर नियंत्रण राज्य के उच्च न्यायालय का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अधीनस्थ न्यायालय में व्यापक रूप से कितने कैडर के न्यायाधीश शामिल हैं? ठीक है, तो तीन कैडर के आंसर हो जाएगा सी। अधीनस्थ न्यायालय में व्यापक रूप से तीन कैडर के न्यायाधीश शामिल हैं, जो इस प्रकार हैं: जिला न्यायाधीश, वरिष्ठ सिविल जज, इसके अलावा सिविल जज यानी कि जूनियर डिवीजन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला न्यायाधीश का वर्णन किस अनुच्छेद में मिलता है? इसका मिलता है अनुच्छेद 233 में, आंसर है बी। जिला न्यायाधीश का वर्णन अनुच्छेद 233 में मिलता है। जिला न्यायाधीश जिले का सर्वोच्च न्यायिक अधिकारी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला न्यायाधीश की नियुक्ति पद पद स्थापना एवं पदोन्नति किसके द्वारा की जाती है? तो ये राज्यपाल के द्वारा की जाती है, आंसर है ए। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति, पदस्थापना एवं पदोन्नति राज्यपाल द्वारा राज्य के उच्च न्यायालय के परामर्श से की जाती है। <clears throat> नेक्स्ट, जिला न्यायाधीश को किन मामलों में मूल और अपीलीय क्षेत्राधिकार प्राप्त हैं? तो सिविल और आपराधिक दोनों मामलों में प्राप्त हैं, आंसर है सी। जिला न्यायाधीश को सिविल और आपराधिक मामलों के मामलों में मूल और अपीलीय क्षेत्राधिकार प्राप्त हैं। उसे दीवानी मामलों की सुनवाई के दौरान जिला न्यायाधीश व फौजदारी मामलों की सुनवाई के दौरान सत्र न्यायाधीश कहा जाता है। <clears throat> नेक्स्ट, जिला न्यायाधीश द्वारा दिए गए मृत्यु दंड पर अमल हेतु किसका अनुमोदन अनिवार्य है? ठीक है, तो उच्च न्यायालय का अनुमोदन अनिवार्य है, करेक्ट आंसर है डी। जिला न्यायाधीश को मृत्युदंड देने का भी अधिकार होता है, लेकिन उस पर अमल तभी किया जाता है जब राज्य का उच्च न्यायालय उसका अनुमोदन कर दे। नेक्स्ट है, लोक अदालत किसके समक्ष होती है? तो जो लोक अदालत होती है वह सर्वोच्च न्यायालय, अधीनस्थ न्यायालय या फिर उच्च न्यायालय में से किसी के भी समक्ष नहीं होती है, आंसर डी हो जाएगा। लोक अदालत एक मंच है जहां सामाजिक व आर्थिक सॉरी सामाजिक व पारिवारिक मामले सौहार्दपूर्ण ढंग से निपटाए जाते हैं, लेकिन ये मंच किसी उच्च न्यायालय या अन्य न्यायालय के समक्ष नहीं होते हैं। लोक अदालतों में वर्तमान या सेवानिवृत्त न्यायिक अधिकारी या विधिक ज्ञान रखने वाला सम्माननीय व्यक्ति पीठासीन अधिकारी होता है तथा सामान्यतः एक वकील एवं एक सामाजिक कार्यकर्ता इसके सदस्य होते हैं। नेक्स्ट है, ग्राम न्यायालय अधिनियम से संबंधित वर्ष है, कौन सा है संबंधित वर्ष? तो वो है 2008, option number B is correct. ग्राम न्यायालय का प्रावधान ग्राम न्यायालय अधिनियम 2008 की धारा 11 द्वारा किया गया है। ग्राम न्यायालय भी सिविल व आपराधिक दोनों ही मामलों की सुनवाई कर सकता है। नेक्स्ट है, फास्ट ट्रैक कोर्ट की पहली बार स्थापना कब की गई थी? तो ये पहली बार स्थापना सन 2000 में की गई थी, आंसर है ए। फास्ट ट्रैक कोर्ट लंबे समय से अस्तित्व में है, पहली बार इनकी स्थापना सन 2000 में की गई थी। इनका गठन लंबित मामलों, विशेषतः आपराधिक प्रकृति के लंबित मामलों को तेजी से निपटाने के लिए किया गया है। नेक्स्ट, उच्च न्यायालय की परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आते हैं। ओके, उच्च न्यायालय की परमादेश जारी करने की शक्ति के अंतर्गत आते हैं, क्या आते हैं ये प्रश्न है। ठीक है, तो संवैधानिक अधिकार, सांविधिक अधिकार और मौलिक अधिकार तीनों ही आते हैं, आंसर डी है। उच्च उच्चतम न्यायालय को अनुच्छेद 32 के तहत तथा उच्च न्यायालय को आर्टिकल 226 के तहत मूल अधिकारों की रक्षा के लिए बंदी प्रत्यक्षीकरण, परमादेश, प्रतिषेध, उत्प्रेषण एवं अधिकार परीक्षा संबंधी रिटें रिटें निकालने का अधिकार है, किंतु जहां उच्चतम न्यायालय केवल मूल अधिकारों की रक्षा के लिए इन्हें निकाल सकता है, वहीं उच्च न्यायालय मूल अधिकारों सहित अन्य विधिक अधिकारों को प्रवृत्त कराने के लिए भी रिटों को निकाल सकता है। ये चीज़ मैं पहले पढ़ा चुकी हूँ पढ़ा चुकी हूँ कि अनुच्छेद 32 के तहत जो सुप्रीम कोर्ट को राइट मिला हुआ है उससे कहीं ज़्यादा अधिकार जो है रिटों के मामले में High Court के पास है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंडमान एवं निकोबार द्वीप पर निम्नलिखित उच्च न्यायालयों में से किस एक का क्षेत्राधिकार है? ठीक है, तो करेक्ट आंसर है कोलकाता का, आंसर है बी। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह पर कोलकाता उच्च न्यायालय का क्षेत्राधिकार है, जिसकी सर्किट बेंच पोर्ट ब्लेयर में है। वर्तमान में सात उच्च न्यायालय ऐसे हैं जिनकी अधिकारिता एक से अधिक राज्यों या फिर संघ क्षेत्रों पर है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट, एक ऐसी याचिका जो न्यायपालिका द्वारा जारी की जाती है तथा जिसमें कार्यपालिका से कहा जाता है कि यह ऐसा कार्य करे जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए करना चाहिए था, उस रिट या फिर याचिका को क्या कहा जाता है? एक सेकेंड, उस रिट या फिर याचिका को कहा जाता है मैंडमस। करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। मैंडमस या फिर परमादेश हिंदी में कहा जा सकता है, लेकिन ज़्यादातर इंग्लिश में ही नाम लिखे हुए आते हैं वहाँ पे। आ, का आशय है हम आदेश देते हैं कि इस प्रकार इस याचिका द्वारा कार्यपालिका से इस कार्य को करने के लिए कहा जाता है जो उसे प्रदत्त शक्तियों के अंतर्गत करना चाहिए। नेक्स्ट वन इज निम्नलिखित में से कौन सा राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य क्षेत्राधिकार नहीं है? वो है परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार। आंसर है ए। भारतीय संविधान के अनु अनुसार परामर्श संबंधी क्षेत्राधिकार अनुच्छेद 143 के तहत मात्र सर्वोच्च न्यायालय को प्राप्त है। प्रश्नगत अन्य क्षेत्राधिकार राज्यों के उच्च न्यायालयों के पास भी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन एक रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित होने की दशा में लागू की जाती है? वह है प्रति प्रतिषेध यानी कि प्रोहिबिशन जिसको बोला जाता है। आंसर है सी। प्रतिषेध रिट न्यायालय में कार्यवाही लंबित रहने की दशा में लागू की जाती है जब निचला न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर किसी विषय पर सुनवाई करता है तो ऊपरी न्यायालय प्रतिषेध रिट जारी करके मामले को अपने पास मंगवा सकता है या मंगा लेता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी एक याचिका अधीनस्थ न्यायालयों की कार्यपद्धति का परीक्षण करती है? तो वो है उत्प्रेषण। आंसर है सी। उत्प्रेषण एवं प्रतिषेध याचिकाएं अधीनस्थ न्यायालयों की कार्यपद्धति का परीक्षण करती हैं। जब अधीनस्थ न्यायालय अपने अधिकार क्षेत्र से बाहर किसी विषय पर सुनवाई करता है तो ऊपरी न्यायालय प्रतिषेध याचिका द्वारा मामले को अपने पास मंगा लेता है। नेक्स्ट है, भारत में चलित न्यायालय या फिर मोबाइल कोर्ट किसका मानस पुत्र है? तो ये है डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम का आंसर हो जाएगा सी। 2007 को हरियाणा के मेवात जिले में स्थित पुन्हाना में देश की पहली मोबाइल या फिर सघन अदालत का उदा सॉरी उद्घाटन किया गया। इस प्रकार के न्यायालयों की परिकल्पना सर्वप्रथम भूतपूर्व राष्ट्रपति एपीजे अब्दुल कलाम ने की थी। 44 क्वेश्चंस थे जो कि कंप्लीट हो चुके हैं। पीडीएफ की अगर नीड है तो पूरी टेस्ट सीरीज मिलेगी। इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो, ईजिली सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। Thank you so much for watching my video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।